हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं genius Shiksha YouTube channel. Friends, आज के इस class में हम char akshar wale hindi के bina matra wale shabd और vakya को जो है ना आपको padhna और likhna दोनों सिखाएंगे इसी class में। यानी आज का जो class है वो char akshar wale shabd और vakya जो है ना आप padhna और likhna दोनों सीखेंगे, ठीक है। तो चलिए बिना देर किए हुए आज की इस class को हम शुरू करते हैं। class को शुरू करने से पहले आज के इस class को कर दीजिए Like, क्योंकि आप जो है ना बाद में भूल जाते हैं। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ऑल नोटिफिकेशन को, ताकि हम जब भी class अपलोड करेंगे तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। और हाँ, आज के इस class को आप लास्ट तक और पूरे ध्यान से देखिएगा, ताकि आपको जो है ना bina matra wale char akshar ke shabd और vakya जो है ना padhna likhna दोनों आ जाएगा। तो चलिए अब हम चलते हैं class को स्टार्ट करने। इसके लिए आपको चलना पड़ेगा मोबाइल स्क्रीन पे।
तो यहाँ पे देखिए char akshar के bina matra wale shabd को जो है ना आपको padhna और likhna सिखाएंगे। तो यहाँ पे देखिए कि char akshar wale shabd जो है ना किस तरह से लिखा हुआ रहेगा। तो यहाँ पे देखिए char akshar वाला शब्द जो है ना चार अक्षरों से मिलकर बना हुआ रहेगा। देखिए कैसे बना रहेगा, यहाँ पे देखिए जैसे थ, र, म, स। देखिए कितना अक्षर है, एक दो तीन चार। जब इन चारों अक्षरों को एक साथ यहाँ पे लिख दिया गया है तो इसको हम कहेंगे char akshar wale shabd. तो देखिए इसको आप पढ़ेंगे कैसे और लिखेंगे कैसे। देखिए यहाँ पे सबसे पहले आपको इस तरह से कोई भी शब्द मिलता है चार अक्षर वाला, तो पहले एक एक अक्षर को आप उच्चारण कर दीजिएगा, उसके बाद एक साथ पढ़ दीजिएगा, आपका हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे देखिए थ, र, म, स। अब इसको पढ़ेंगे एक साथ, थर्मस। ठीक है, आप कौन-कौन से अक्षर को उच्चारण किए हैं बस इसको आप याद रखिएगा, उसके बाद एक साथ पढ़ दीजिएगा। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे थर्मस आप कैसे लिखेंगे, थर्मस। तो लिखने से पहले आपको सबसे पहले ध्यान से सुनना होगा कि अक्षर किस तरह से उच्चारण हो रहा है और कौन-कौन से अक्षर का उच्चारण हो रहा है। बस उस अक्षर को एक साथ अपने कॉपी में लिख दीजिएगा, आपका char akshar वाला शब्द जो है ना बनकर तैयार हो जाएगा। जैसे यहाँ पे देखिए थ, र, म और यहाँ पे स, तो ये आपका शब्द बन गया थर्मस। तो फ्रेंड्स इस तरह से जो है आप पढ़िएगा और लिखिएगा। ठीक है, तो चलिए अब हम आपको जो है ना बिना मात्रा से बने char akshar ke shabd को जो है ना padhna और likhna आपको यहाँ पे सिखाते हैं। तो चलिए यहाँ पे देखिए ध, ड़, क, न, इसको क्या पढ़ेंगे, धड़कन। तो देखिए आप धड़कन कैसे लिखिएगा, ध, ध ड़, ड़ और यहाँ पे बिंदी रहेगा, धड़ क न, तो ये आपका शब्द बन गया धड़कन। ठीक, चलिए आगे यहाँ पे देखिए, न फ र त, इसको क्या पढ़ेंगे? नफरत। तो देखिए आप नफरत कैसे लिखेंगे, लिखने से पहले ध्यान से अक्षर को सुनना है, शब्द को सुनना है और ये पता लगाना है आपको कि कौन-कौन से अक्षर का उच्चारण हो रहा है। तो क्या है? नफरत, न फ र और यहाँ पे त, तो ये आपका शब्द बन गया नफरत। ठीक, चलिए आगे यहाँ पे देखिए, ग र द और यहाँ पे न, तो ये आपका शब्द बन गया गर्दन। ठीक है, तो देखिए गर्दन को आप कैसे लिखेंगे, ग र द और यहाँ पे न, तो ये आपका शब्द बन गया गर्दन। ठीक, चलिए आगे हम देखते हैं। अगला यहाँ पे देखिए, श ल ग म, तो इसको क्या पढ़ेंगे? शलगम। तो देखिए शलगम कैसे लिखा जाएगा, श तालव्य, श श ल ग और यहाँ पे म, तो ये आपका शब्द बन गया शलगम। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। अ ज ह र, इसको क्या पढ़ेंगे? अजहर। तो यहां पे देखिए अजहर को कैसे आप लिखोगे, अ ज ह और यहाँ पे र, तो ये आपका शब्द बन गया अजहर। चलिए आगे देखते हैं। देखिए यहाँ पे छ न छ न, इसको क्या पढ़ेंगे? छन छन। तो देखिए आप छन छन कैसे लिखेंगे, छ न छ और यहाँ पे न, तो ये आपका शब्द बन गया छन छन। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पे ह ल च ल, इसको क्या पढ़ेंगे? हलचल। तो देखिए हलचल को कैसे आप लिखोगे, ह ल च और यहाँ पे ल, तो ये आपका शब्द बन गया हलचल। चलिए आगे देखते हैं।
प, न, घ, ट, इसको क्या पढ़ेंगे? पनघट। तो देखिए पनघट को आप कैसे लिखेंगे? प, न, घ और यहाँ पे ट। तो ये आपका शब्द बन गया पनघट। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पे देखिए अ, म, र, स, अमरस। तो देखिए आप अमरस कैसे लिखेंगे। देखिए यहाँ पे अ, म, र और यहाँ पे स, तो ये आपका शब्द बन गया अमरस। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। ख, न, ख, न, इसको क्या पढ़ेंगे? खन खन। ध्यान रखिएगा, अगर आपको एक साथ में पढ़ने नहीं आएगा तो क्या करना, दो दो अक्षरों को अलग अलग उच्चारण कर लेना, उसके बाद एक साथ इसको पढ़ देना। ठीक है, देखिए यहाँ पे ख अ न खन, फिर ख अ न खन, अब एक साथ इसको मिला देना, खन खन, एक साथ पढ़ देना खन खन। तो देखिए इसको आप कैसे लिखोगे, खन खन, ख न ख और यहाँ पे न, तो ये आपका शब्द बन गया खन खन। तो इस तरह से जो है आप खन खन लिखिएगा। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। ब, र, ग और यहाँ पे द, इसको क्या पढ़ेंगे? बरगद। तो देखिए आप बरगद कैसे लिखोगे, ब, र, ग और यहाँ पे द, तो ये आपका शब्द बन गया बरगद। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पे ज, न, प, थ, इसको क्या पढ़ेंगे? जनपथ। तो देखिए आप जनपथ को कैसे लिखेंगे, ज, न, प और यहाँ पे थ, तो ये आपका शब्द बन गया जनपथ। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पे ह, र, द, म, इसको क्या पढ़ेंगे? हरदम। ठीक, चलिए देखिए हरदम कैसे आप लिखोगे, ह, र, द और यहाँ पे म, तो ये आपका शब्द बन गया हरदम। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पे देखिए ह, ल, ध, र, इसको क्या पढ़ेंगे? हलधर। तो देखिए आप हलधर कैसे लिखेंगे? ह, ल, ध और यहाँ पे र, तो ये आपका शब्द बन गया हलधर। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पे देखिए अ, च, क, न, अचकन। तो देखिए आप अचकन कैसे लिखोगे? अ, च, क और यहाँ पे न, तो ये आपका शब्द बन गया अचिकन। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पे देखिए द, म, क, ल, दमकल। तो देखिए आप दमकल कैसे लिखेंगे? द, म, क और यहाँ पे ल, तो ये आपका शब्द बन गया दमकल। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। च, ट, प, ट, इसको क्या पढ़ेंगे? चटपट। तो देखिए चटपट आप कैसे लिखेंगे? च, ट, प और यहाँ पे ट, तो ये आपका शब्द बन गया चटपट। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। त, र, क, श, इसको क्या पढ़ेंगे? तरकश। ठीक, चलिए यहाँ पे देखिए तरकश आप कैसे लिखोगे? त, र, क और यहाँ पे श, तालव्य श, तो ये आपका शब्द बन गया तरकश। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पे देखिए अ, र, ह, र, इसको क्या पढ़ेंगे? अरहर। ठीक, चलिए यहाँ पे देखिए अरहर आप कैसे लिखेंगे? अ, र, ह और यहाँ पे र, इसको इस तरह से आप लिखिएगा, क्या बन गया? अरहर। चलिए आगे देखते हैं। चलिए यहाँ पे देखिए, ज ग म ग, जगमग। तो देखिए आप जगमग कैसे लिखेंगे? ज ग म और यहाँ पे ग, तो ये आपका शब्द बन गया जगमग। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पे देखिए, ब र त न, इसको क्या पढ़ेंगे? बर्तन। तो देखिए आप बर्तन कैसे लिखेंगे, यहाँ पे देखिए ब र त और यहाँ पे न, तो ये आपका शब्द बन गया बर्तन। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पे देखिए द म द म, इसको क्या पढ़ेंगे? दमदम। ठीक, चलिए यहाँ पे देखिए द म द और यहाँ पे म, तो ये शब्द बन गया दमदम। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पे देखिए अ व स र, अवसर। तो देखिए आप अवसर कैसे लिखेंगे? अ व स र, अवसर। ठीक, चलिए इस तरह से आप अवसर को लिखिएगा। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। ओ प व न, उपवन। तो देखिए आप उपवन कैसे लिखेंगे? ओ प व और यहाँ पे न, तो ये आपका शब्द बन गया उपवन। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। ख ट म ल, इसको क्या पढ़ेंगे? खटमल। तो देखिए आप खटमल कैसे लिखेंगे? ख ट म और यहाँ पे ल, तो ये आपका शब्द बन गया खटमल। चलिए आगे देखते हैं। थ र म स, इसको क्या पढ़ेंगे? थर्मस। तो देखिए यहाँ पे थर्मस कैसे लिखा जाएगा? थ र म स, ये आपका शब्द बन गया थर्मस। ठीक, चलिए आगे यहाँ पे देखते हैं। ख, ट, प, ट, इसको क्या पढ़ेंगे? खटपट। तो देखिए यहाँ पे खटपट कैसे लिखा जाएगा? ख, ट, प और यहाँ पे ट, इसको क्या पढ़ेंगे, यानी इसको इस तरह से आप लिखिएगा खटपट। ठीक, चलिए आगे देखते हैं यहाँ पे र, ख, क, र, रख कर। तो देखिए यहाँ पे रख कर कैसे लिखा जाएगा? र, ख, क और यहाँ पे र, तो आप जो है ना इसको इस तरह से लिखिएगा रख कर। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। ओ, प, ट, न, उपटन। तो देखिए आप उपटन कैसे लिखोगे? ओ, प, ट और यहाँ पे न, तो ये आपका शब्द बन गया उपटन। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। अ, स, ल, म, इसको क्या पढ़ेंगे? असलम। तो देखिए असलम आप कैसे लिखेंगे? अ, स, ल और यहाँ पे म, ये आपका शब्द बन गया असलम। ठीक, तो इस तरह से जो है आप असलम को लिखिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स आगे हम और भी Char akshar wale shabd को padhna और likhna सीखते हैं। यहाँ पे देखिए अ, फ, स, र, इसको क्या पढ़ेंगे? अफसर। तो देखिए अफसर आप कैसे लिखेंगे? अ, फ, स और यहाँ पे र, तो ये आपका शब्द बन गया अफसर। ठीक, चलिए आगे यहाँ पे देखिए ब, च, प, न, इसको क्या पढ़ेंगे? बचपन। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे बचपन कैसे लिखा जाएगा? ब, च, प और यहाँ पे न, तो ये आपका शब्द बन गया बचपन। ठीक, चलिए यहाँ पे देखिए क, ट, ह, ल, इसको क्या पढ़ेंगे? कटहल। तो देखिए आप कटहल को कैसे लिखेंगे?
क, ट, ह और यहाँ पे ल, तो ये आपका शब्द बन गया कटहल। ठीक, चलिए आगे यहाँ पे देखते हैं। न, ट, ख, ट, इसको क्या पढ़ेंगे? नटखट। तो यहाँ पे देखिए नटखट कैसे लिखेंगे? न, ट, ख, ट, नटखट। तो आप इस तरह से नटखट लिखिएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखिए ब, र, ब, स, इसको क्या पढ़ेंगे? बरबस। ठीक, तो चलिए यहाँ पे देखिए बरबस कैसे लिखा जाएगा? ब, र, ब और यहाँ पे स, तो ये आपका शब्द बन गया बरबस। ठीक, चलिए आगे यहाँ पे देखिए झ, ट, प, ट, झटपट। तो देखिए यहाँ पे झटपट कैसे लिखा जाएगा? झ, ट, प और यहाँ पे ट, ये आपका शब्द बन गया झटपट। ठीक, चलिए आगे यहाँ पे देखते हैं। द, श, र, थ, ये आपका शब्द बन गया दशरथ। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए दशरथ आप कैसे लिखोगे? द, श, र और यहाँ पे थ, ये आपका शब्द बन गया दशरथ। ठीक, चलिए यहाँ पे देखिए ज, ल, च और यहाँ पे र, तो ये आपका शब्द बन गया जलचर। ठीक है, यहाँ पे देखिए जलचर कैसे लिखा जाएगा? ज, ल, च और यहाँ पे र, तो ये आपका शब्द बन गया जलचर। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। आप देखिए ब, र, क, त, इसको क्या पढ़ेंगे? बरकत। तो देखिए यहाँ पे बरकत कैसे लिखा जाएगा? ब, र, क और यहाँ पे त, तो ये आपका शब्द बन गया बरकत। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पे म, र, ह, म, इसको क्या पढ़ेंगे? मरहम। तो देखिए आप मरहम कैसे लिखेंगे? म, र, ह और यहाँ पे म, ये आपका शब्द बन गया मरहम। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। अ, ज, ग, र, इसको क्या पढ़ेंगे? अजगर। तो देखिए अजगर आप कैसे लिखेंगे? अ, ज, ग और यहाँ पे र, तो ये आपका शब्द बन गया अजगर। ठीक है, चलिए यहाँ पे देखिए अ, न, ब, न, इसको क्या पढ़ेंगे? अनबन। तो देखिए यहाँ पे अनबन आप कैसे लिखेंगे? अ, न, ब और यहाँ पे न, ये आपका शब्द बन गया अनबन। चलिए यहाँ पे देखिए म, ल, म, ल, ये आपका शब्द बन गया मलमल। तो देखिए मलमल आप कैसे लिखेंगे? म, ल, म और यहाँ पे ल, ये आपका शब्द बन गया मलमल। ठीक, चलिए आगे देखते हैं यहाँ पे स, र, क, स, ये आपका शब्द बन गया सर्कस। तो देखिए सर्कस कैसे लिखेंगे? स, र, क और यहाँ पे स, तो ये आपका शब्द बन गया सर्कस। ठीक है, तो इस तरह से सर्कस आप लिखिएगा। चलिए आगे देखते हैं यहाँ पे श, ब, न, म, इसको क्या पढ़ते हैं? शबनम। तो देखिए शबनम आप कैसे लिखोगे? श तालव्य श, ब, न और यहाँ पे म, तो ये आपका शब्द बन गया शबनम। ठीक, चलिए यहाँ पे देखिए अ, न, प, ढ़, इसको क्या पढ़ेंगे? अनपढ़। तो देखिए अनपढ़ कैसे लिखा जाएगा? अ, न, प और यहाँ पे ढ और यहाँ पे बिंदी रहेगा, तो ये आपका शब्द बन गया अनपढ़। ठीक, चलिए यहाँ पे देखिए अ, न, व, र, अनवर। तो देखिए अनवर कैसे लिखा जाएगा? अ, न, व और यहाँ पे र, तो ये आपका शब्द बन गया अनवर। अ, क, ब, र, इसको क्या पढ़ेंगे? अकबर। तो देखिए अकबर कैसे लिखा जाएगा? अ, क, ब, र, अकबर। तो फ्रेंड्स इस तरह से जो है आप char akshar wale shabdon को जो है ना आप पढ़िएगा और साथ में लिखना भी सीखिएगा। तो आप इसको बार-बार लिखने का प्रैक्टिस कीजिए और पढ़ने का आपको आ जाएगा। ठीक है, तो चलिए आगे अब हम bina matra wale char akshar से बने vakyon को padhna likhna सीखते हैं। तो यहाँ पे देखिए अब हम आपको bina matra wale char akshar के vakyon को जो है ना padhna और likhna यहाँ पे सिखाएंगे, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे देखिए, इसमें क्या करना है कि हम जो है ना padhna सिखा देंगे आपको और वाक्य को आपको खुद से लिखने का प्रैक्टिस करना है, ठीक है। हम एक लाइन लिख कर आपको सिखा देंगे। यहाँ पे देखिए, अ न व र अनवर, अ च क न अचकन, म अत मत, प ह न पहन। तो इसको डायरेक्ट पढ़ेंगे, अनवर अचकन मत पहन। तो देखिए आप इसको लिखेंगे कैसे, एक वाक्य हो गया अनवर अचकन मत पहन और यहाँ पे पूर्ण विराम है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए अ न व और यहाँ पे र, अनवर अचकन, अ च क न अचकन, म अत मत, पहन प ह और यहाँ पे न और यहाँ पे पूर्ण विराम। तो ये आपका शब्द बन गया अनवर अचकन मत पहन, ठीक। चलिए इस तरह से जो है आप, हम यहाँ पे आपको padhna सिखा दे रहे हैं और आप लिखने का इसी तरह से प्रैक्टिस आप अपने कॉपी में कीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए ओ ब ट न उबटन, म अल मल, उबटन मल, ओ प व न उपवन, च ल क र चलकर, क स र त कसरत, क अर कर, उपवन चलकर कसरत कर, अ क ब र अकबर, ट म ट म टमटम, प अर पर, च ढ़ चढ़, अकबर टमटम पर चढ़, म ख म ल मखमल, ई ध र इधर, र अख रख, मखमल इधर रख, ब क ब क बकबक, म अत मत, क अर कर, बकबक मत कर, श ब न म शबनम, प न घ ट पनघट, प अर पर, च ल क र चलकर, ज अल जल, भ अर भर। शबनम पनघट पर चलकर जल भर। ग ड़ ब ड़ गड़बड़, म अत मत, क अर कर, गड़बड़ मत कर। अ व स र अवसर, स म झ समझ, अवसर समझ। थ र म स थर्मस, भ र क र भरकर, ओ ध र उधर, र अख रख, थर्मस भरकर उधर रख। म न ह र मनहर, श र ब त शरबत, च ख क र चखकर, स र क स सर्कस, त अक तक, च अल चल। मनहर शरबत चखकर सर्कस तक चल। न ट ख ट नटखट, ब न क र बनकर, ख ट प ट खटपट, म त मत, क अर कर। नटखट बनकर खटपट मत कर। अ न प ढ़ अनपढ़, म अत मत, र ह रह, अनपढ़ मत रह। अ फ स र अफसर, ब अन बन, अफसर बन। झ ट प ट झटपट, च अल चल, झटपट चल। ट म ट म, टमटम, प, अर, पर, च, ढ़, चढ़। इसको क्या पढ़ेंगे? टमटम पर चढ़। तो फ्रेंड्स इस तरह से जो है आप bina matra wale Char akshar के vakyon को जो है ना आप पढ़ना सीखिएगा और साथ में आप अपने कॉपी में खुद से लिखने का आप प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स आज के इस class में बस इतना ही। आज का यह class आपको कैसा लगा है हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आज के इस class को जो है ना अपने सभी फ्रेंड्स को व्हाट्सएप और फेसबुक पर शेयर कर दीजिए ताकि आपके फ्रेंड्स लोग भी इस class के माध्यम से hindi padhna likhna सीख लें। जय हिंद फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं नेक्स्ट hindi padhne likhne के class में।